हेलो जी, नमस्कार, केम छो, राम राम साहब, सत श्री अकाल। एक बार फिर से आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं मेरे अपने यूट्यूब चैनल train life में। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आपसे यही रिक्वेस्ट करता हूं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आने वाली हर इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के बारे में आपको सबसे पहले पता चल सके। तो शुरू करते हैं हमारे आज के इस video को बिना देर किए। तो बात कर लेते हैं आज की फर्स्ट ट्रेन इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो जैसा कि आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो, प्रेजेंट टाइम में रेवाड़ी फुलेरा, फुलेरा रेवाड़ी के बीच में संचालित हो रही पैसेंजर ट्रेन का विस्तार मदार जंक्शन तक कर दिया गया है। इस ट्रेन का मदार जंक्शन के बाद में विस्तार करने के बाद में इस ट्रेन के नंबर में भी चेंजेस किया जा रहा है। यह ट्रेन उन्नीस छः सौ सत्रह, उन्नीस छः सौ अठारह यानी मदार रेवाड़ी, रेवाड़ी मदार एक्सप्रेस ट्रेन से जानी जाएगी और फुलेरा से मदार जंक्शन के बीच में ये सभी छोटे बड़े रेलवे स्टेशनों पर रुकने वाली है। तो अब बात करते हैं नेक्स्ट ट्रेन इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो जैसा कि आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो, गाड़ी संख्या जीरो इकतालीस तिरसठ, जीरो इकतालीस चौंसठ Etawah Agra cantt, Agra cantt Etawah MEMU train का संचालन किया जा रहा है, वो भी उनतीस एक दो हज़ार तेईस से। अगर बात करें इस ट्रेन के रूट के बारे में तो यह ट्रेन इटावा के बाद में जसवंत नगर, बदान, शिकोहाबाद, मक्खनपुर, फिरोजाबाद, टूंडला, छलेश्वर, यमुना ब्रिज आगरा के रास्ते agracantt तक संचालित की जाएगी। और बात करें इस ट्रेन के अंदर कोच कंपोजिशन की तो इस ट्रेन के अंदर आठ डिब्बे सम्मिलित होने वाले हैं। तो अब बात करते हैं नेक्स्ट मेमु ट्रेन के बारे में। तो जैसा कि आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो, गाड़ी संख्या जीरो इकतालीस पिचासी, जीरो इकतालीस छियासी फफूंद इटावा, इटावा फफूंद स्पेशल गाड़ी का संचालन किया जा रहा है, वो भी उनतीस एक दो हज़ार तेईस से। अगर बात करें इस ट्रेन के रूट के बारे में तो यह ट्रेन फफूंद के बाद में पाता, सामोहो, बरथना, इकदिल के रास्ते इटावा तक संचालित की जाएगी। अगर बात करें इस ट्रेन के अंदर कोच कंपोजिशन की तो इस ट्रेन के अंदर आठ मेमू डिब्बे सम्मिलित होने वाले हैं। तो अब बात करते हैं नेक्स्ट ट्रेन इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो जैसा कि आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो, गाड़ी संख्या बीस आठ सौ तेईस, बीस आठ सौ चौबीस पूरी अजमेर पूरी एक्सप्रेस रेल सेवा में पूरी से निम्न दिनांक से व अजमेर से निम्न दिनांक से एक सेकंड एसी व एक थर्ड एसी श्रेणी के डिब्बों में स्थायी रूप से बढ़ोतरी की जा रही है। उसी प्रकार गाड़ी संख्या बीस आठ सौ तेरह, बीस आठ सौ चौदह पूरी जोधपुर पूरी साप्ताहिक एक्सप्रेस रेल सेवा में पूरी से निम्न दिनांक से व जोधपुर से निम्न दिनांक से एक सेकंड एसी व दो थर्ड एसी डिब्बों की स्थायी रूप से बढ़ोतरी की जा रही है। तो ये थी आज की छोटी सी इन्फॉर्मेशन। मिलते हैं नेक्स्ट एक और video में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।